क्या आपको लगातार पैसों की टेंशन बनी रहती है? मेंगाई बढ़ रही है, सेल्डरी कम है, खर्चे तो हैं रुकने का नाम इन ले रहे और नीन भी खराब हो जाती है। लेकिन कोई बात नहीं, आज मैं आपके साथ कुछ ऐसे 6 असान तरीके शेयर करूँगा, जिन से आप पैसों की टेंशन को दूर कर सकते हैं, नमर एक अपनी टेंशन की जड़ को ढूड़ें, सबसे पहले ये जानिये कि आपकी टेंशन का असली कारण क्या है, क्या एक किराय का बोज है, या कोई कर्द सता रहा है, नमर तो उन चीजों पर ध्यान दें, जिन पर आपका बस चलता है, कुछ चीजें हैं जो आपके हाथ में नहीं है, जैसे आपका शेयर मार्केट में उतार चड़ा होना, नौकरी का जाना, इन चीजों के बारे में सोच के परिशान होने की बज़ाएं, उन पर ध्यान दें, जैसे कि आपकी बचन, खच्चों का हिसाब रखें, और एक बज़ण बनाएं, नमर तीन है, 80-20 नियम, अपनी कमाई का कम से कम 20% हिस्सा बज़द के लिए अलग रखें, बाकी 80% पैसों को जुरूरी काम के लिए खर्च करें, फिर 30% बचाएं, फिर 40% बचाएं, जैसे जैसे आपकी सेविंग बड़ेगी ना, यह आपकी टेंशन कम होती जाएगी, नमर चार, यह अननेसेसरी खर्चों से बचें, जब भी आप कुछ खरीदने जाएं, तो पहले सोचें कि क्या आपको उस समान की जुरूरत है के नहीं, यह अननेसेसरी खर्चें आपकी बचत को कम कर देते हैं और टेंशन बढ़ा देते हैं, नमर पाँच, बहुत सारे फाइनेशन डिसीजन लेने से बचें, इससे आपको परिशानी हो सकती है, एक समय में एक फाइनेशन डिसीजन ले, नमर छे, रेगुलर एक्सेसाइज करें और हेल्दी खाना खाएं, यह आपके स्ट्रेस को कम करेगा और आपके मन को भी शान्त रखेंगा, तो आपको इनमें से कौन सा टिप सबसे अच्छा लगा, कमेंट में जुरूर लिखें, दूसरों के साथ भी शेयर करें, क्योंकि सबको फाइनेशन स्ट्रेस रहती है, कल फिर मिलते हैं.